This is Shivam Info Media and Open Broadcasting Services, a venture of Shivam Group, and you're watching Local TV, the news of your Dostep. पर भयानक गड़्धा, 100 रुपे में बुलेट गाड़ी, कच्छी रोट की जिम्मेदारी MLA साहब की, कहा BSP ने, धीरे धीरे तूटनी की कगार पर अंदवेली ब्रेज, तो आए अब देखते हैं फटफट से, खबरों को विस्तार से, ये देख रहे हैं आप कितना गहरा होगा, लगबग घुटने तक पानी जमा हो जाए, इतना बड़ा गड़्धा है ये, अब क्या ही बताए आपको कि हमारी जिले में रास्तों की हालत किस कदर बिग्री है, ये द्रिश्य है आसीफ अबाद से आदिल अबाद जाने वाली हाईवे का, मानिक गुड़ा गाउं के पास ये एक ब्रिज है, जिस पर की इतना खतरनाग गड़ा बन गया है, इसको ठीक करवाने के लिए कोई नहीं आ रहा, इसलिए भारतिये जनता पार्टी के निताओं ने इस जगह पर ऐसे धरना प्रदर्शन किया, आप चाहे कुछ भी कहे, आसीफ अबाद के विधायक आतराम सक्कु का रोड एंड हाईवे मैनेजमेंट काफी खराब है, वांकडी से कागस नगर जाने वाली सड़क हो या क्रॉस रोड से कागस नगर तक की सड़क, इन सब को बनाने का काम आसीफ अबाद MLA आतराम सक्कु का है, वही इन कामों को नहीं करवा रहे, सब गनेश जी की माया है, घटना असीफ अबाद की है, जहां ये तस्वीर में दिखाई दे रही लड़की अंचली ने घूमते हुए, शेहर के सेवक संग गनेश मंडली में चल रही लोटरी तनबोरा की टिकेट खरी दी, टिकेट कदाम 100 रुपए था, ऐसे में करीब 6,000 लोगों ने इसके टिकेट खरी दे, ग्रैन प्राइज रॉयल एंफील्ड थी और ये अंचली को मिले, किस्मत अच्छे निकली अंचली की, आज सुभा कागस नगर के पुरा ने चेक पोस्ट के पास थे, गांधी नगर में बहुजिन समाज पाटी के नेता अर्शद हुसान पहुचे, और उन्हें आरोप लगाया कि यहां बनाई गई मुरम मत्टी की रोड थर्ड क्लास क्वालिटी की है, इसे MLE साहब ने एक बे स्लिप होकर दुरघटना ग्रस्त हो रहे है, पैदल चलने वाले तक फिसल कर गिर रहे है और घायल हो रहे है, इसे जोड़ी एक प्रेसवारता हमने सुभा ही प्रसारित की थी, आप उसके लिक डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, वैसे तो अंदवेली की पिद्दा कार पर आ गया है, देखे की ब्रेज कितना तूट गया है, ब्रेज के दो स्पैन के बीच दूरी बढ़ती जा रही है, बहुत जल्द ही अब ये ब्रेज पैदल चलने लायक भी नहीं रहेगा और एक दिन भर भरा कर तूट जाएगा, दर्शकों मिलेंगे आज शाम के खब लेती हूँ आप सबसे विदा, नमश्कार